नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PRACTICALTECHNICIAN चैनल में। आई होप आप सब लोग बढ़िया होंगे और डेली कुछ ना कुछ नया सीख रहे होंगे अपने काम को बेहतर बनाने के लिए, जिससे कि आप अपने फील्ड्स में अपना बेस्ट दे पाएँ। तो इसी आशा के साथ इस वीडियो को भी स्टार्ट करते हैं और इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं कूलिंग टॉवर से रिलेटेड जितने पार्ट्स हैं, खास करके इसकी जो फैन मोटर है उसको डिसमेंटल करेंगे इस वीडियो के अंदर, जिससे कि आपको जितना भी इसका फैन मोटर वाला पार्ट है वो देखने को मिलेगा। और उसके बाद यानी कि दूसरे पोर्शन में वीडियो के एंड में आपको देखने को मिलेगा जो वाटर का सर्कुलेशन होता है वो कूलिंग टॉवर में किस तरीके से होता है, यानी कि हम पंप चला के आपको दिखाएंगे कि जो पानी है वो किस तरीके से गिरता है कूलिंग टॉवर में और कौन-कौन से पार्ट से होते हुए वो सम्प में जाता है और क्या-क्या पार्ट इसमें इंक्लूड रहते हैं और वो किस तरीके से वर्क करते हैं। इस वीडियो में आप देखने वाले हैं डिटेल में कूलिंग टॉवर से रिलेटेड। अगर आपको कूलिंग टॉवर के रिगार्डिंग यानी कि उस किस तरीके से वर्क करता है, उसका वर्किंग प्रिंसिपल क्या है और कौन-कौन से पार्ट्स हैं उसके बारे में डिटेल में जानना है, तो उससे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड कर रखी है, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो उसको भी जाके ज़रूर देखिएगा, जिससे कि आपको कूलिंग टॉवर के रिगार्डिंग जितना भी नॉलेज है वो आपको देखने को मिले या सीखने को मिले। तो चलिए, तो अब चल लेते हैं कूलिंग टॉवर के ऊपर, जिससे कि आपको इसके ऊपर वाला पोर्शन देखने को मिलेगा। और यहीं पर हमने काम करना है, क्योंकि ऊपर की तरफ इसकी फ़ैन और मोटर लगी रहती है, जिसकी आप ये सामने देख पा रहे हैं, ये फ़ैन और मोटर है। नीचे की तरफ पीवीसी लगा है। पीवीसी क्या होता है तो मैंने आपको पहले भी बताया था, ये नीला कलर का जो आप पार्ट देख पा रहे हैं यहाँ पर, ये पीवीसी एलिमिनेटर है। इसका काम क्या होता है तो पीवीसी एलिमिनेटर का काम होता है पानी को फैलाने का, पानी को फैलाने का। अब इससे होता क्या है तो पहले आप ये सामने देख लीजिए, ये है नोज़ल जो कि पाइप से कनेक्ट है। जो पानी आता है वो इन्हीं नोज़ल्स के थ्रू स्प्रे कर दिया जाता है। स्प्रे करने का मतलब क्या है, पानी को फैलाया जाता है और प्रेशर से इस पीवीसी एलिमिनेटर के ऊपर गिराया जाता है। अब ऐसा क्यों है, इसके पीछे का कारण क्या है, वो आप मैं आपको सब बताने वाला हूँ, पहले आप देख लीजिए। तो ये कॉमन लाइन है, आप ये मोटी लाइन जो देख पा रहे हैं ये कॉमन लाइन है जहाँ से पानी आता है कूलिंग टॉवर में। ऊपर की तरफ से एंट्रेंस होती है कूलिंग टॉवर के पानी की। और उसके बाद यहाँ पर जो जितने भी नोज़ल्स लगे हैं छोटे-छोटे पोर्शंस में डिवाइड कर दिया जाता है, जिससे कि हर एक पार्ट तक कूलिंग टॉवर में पानी पहुँच पाए। और उसके बाद ये आप ये सामने देख पा रहे थे, ये था पीवीसी एलिमिनेटर, आपको मैंने निकाल के दिखाया। अगर आपको जानना है इसके ऊपर भी एक शॉर्ट वीडियो मैंने डाल रखा है। तो जो नोज़ल थी वो पानी को स्प्रे करती है, उसके बाद वो पीवीसी एलिमिनेटर पे गिरता है। बाकी आगे अभी आप प्रैक्टिकल तौर पे देखने वाले हैं किस तरीके से ये सब होता है। तो यहाँ पर हमें सबसे पहले फ़ैन को डिसमेंटल करना है, जिससे कि हम इसके जो बेयरिंग्स हैं मोटर के अंदर रोटर के साथ कनेक्ट रहती है जो, उनको निकाल पाएँ, क्योंकि ये जो फ़ैन है वो बहुत ज़्यादा टाइट घूम रहा था और बहुत ज़्यादा नॉइज़ क्रिएट कर रहा था, जिससे कि क्या होता है मोटर के जलने का ज़्यादा खतरा रहता है, तो हमको उसकी बेयरिंग change करनी होगी। तो कुछ इस तरीके से आपको मैंने दिखाया था अभी।
तो ये जो पार्ट आप देख पा रहे हैं ये सब क्या होता है, कूलिंग टॉवर में डिवाइड किया गया है, जिससे कि पानी हर एक कोने पे कूलिंग टॉवर के पहुंच पाए। नीचे की तरफ ये पीवीसी एलिमिनेटर है, नीला वाला पार्ट आप देख पा रहे हैं। तो पीवीसी एलिमिनेटर का काम होता है जो पानी है उसको डिवाइड करे, और ये एक तरीके से ये कह लीजिए कॉन्टैक्ट सरफेस एरिया होता है किसका, पानी और एरिया, एयर का। तो जो पानी और एयर है वो इसी पीवीसी एलिमिनेटर में आपस में कांटेक्ट में आती है और अपनी हीट को एक दूसरे में ट्रांसफ़र कर देती है। तो कुछ इस तरीके का आपके कूलिंग टॉवर के ऊपर वाले पोर्शन का जितना भी पार्ट है वो आपको मैंने बताया। अभी आगे चल के और भी आप देखने वाले हैं। पहले आप देखेंगे किस तरीके से डिसमेंटल होता है आपका फ़ैन और ये किस तरीके से वर्क करता है। तो ये फ़ैन आप सामने देख पा रहे हैं और इसके फ़ैन ब्लेड्स हैं चार पांच, जो कि घूमती है और घूमने से क्या होता है, ये हवा ऊपर की तरफ आपका जो फैन मोटर है वो खींचता है और वो क्या होता है, आपका पानी और हवा कांटेक्ट में आता है। तो यहाँ पर फ़ैन ब्लेड खुल चुकी है। तो यहाँ पर हमने दो कूलिंग टॉवर में काम किया था, तो आधी वीडियो आपकी एक, एक कूलिंग टॉवर की है और दूसरी वीडियो आपकी दूसरी कूलिंग टॉवर की है। आपको प्रॉपर तरीके से मैं समझा दूंगा। तो ये फ़ैन आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर फ़ैन ब्लेड है और ये सब अलग-अलग रहते हैं। अभी कैसे रहते हैं अलग-अलग अभी देखेंगे। तो ये पहला कूलिंग टॉवर है जिसमें हमने फ़ैन ब्लेड निकाल दी थी और इसके बाद का जो वीडियो है आप ये देख पा रहे हैं, इसका मैंने ऊपर का कवर भी निकाल दिया। यहाँ पर एक बेयरिंग लगी रहती है और इसी के एक नीचे की तरफ भी बेयरिंग लगी हुई होती है। तो ये जो बेयरिंग्स होती है इनका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होता है इस मोटर के अंदर या फ़ैन मोटर के अंदर। और इनके ख़राब होने से क्या होता है, नॉइज़ क्रिएट होती है, आपका जो फ़ैन ब्लेड है वो प्रॉपर तरीके से घूम नहीं पाता है और जो आपका फ़ैन है उसको बहुत ज़्यादा ताकत लगती है। अगर उसको बहुत ज़्यादा पावर की ज़रूरत होगी तो आपका क्या होगा, जो मोटर की वाइंडिंग्स हैं, वाइंडिंग्स होती हैं वो जल जाती हैं, क्योंकि इतना पावर वो जनरेट नहीं कर पाती हैं, जिसकी वजह से वो हीटअप होके क्या हो जाती हैं, जल जाती हैं। तो इसलिए इन चीज़ों का ध्यान रखना होता है। तो ये पहला कूलिंग टॉवर था जिसमें हम मैंने फ़ैन ब्लेड और जो मोटर का जो पीछे का कवर था वो तो उतरवा दिया था। उसके बाद यहाँ पर मैं वीडियो बना नहीं पाया था। तो उसके बाद आपको दूसरे वाले कूलिंग टॉवर में, जैसे कि आप सामने देख पा रहे हैं, उस वाले में आपको देखने को मिलेगा कि किस तरीके से हम फ़ैन और मोटर को बाहर निकालते हैं। तो कुछ आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, कुछ आप बाद में देखेंगे। तो ये दूसरे वाले कूलिंग टॉवर का आपका आ, आपका जो स्टेटर होता है वो है जहाँ पर आपकी वाइंडिंग लगी रहती है। तो इसको हमने बाहर निकाल दिया था जिससे कि हम रोटर को अच्छी तरीके से बाहर निकाल पाएँ, क्योंकि इसी के बीच में आपको पता है रोटर लगा रहता है। ये बीच वाला जो खाली पोर्शन है यहाँ पर रोटर लगता है। उसके बाद उस रोटर को बाहर निकाल के हम आसानी से आपकी बेयरिंग्स को बाहर निकाल लेते हैं। तो यह आपकी वाइंडिंग। तो कुछ इस तरीके से इसका पार्ट रहता है, जैसे कि मैंने आपको बताया फ़ैन ब्लेड ऊपर की तरफ रहती है, उसके बाद पानी का जो पोर्शन होता है जिससे कि पानी एंट्रेंस करता है, उसके बाद आपकी पीवीसी एलिमिनेटर लगी रहती है। पीवीसी एलिमिनेटर के बाद आपका जो सम्प है, वाटर सम्प, जहाँ पर आपका पानी ठंडा होकर नीचे गिरता है। तो ये दूसरा कूलिंग टॉवर है। तो इसका जो डिज़ाइन है वो थोड़ा पहले वाले कूलिंग टॉवर से बिल्कुल अलग है, क्योंकि इसका जो कनेक्शन है बीच का रोटर और फैन ब्लेड के बीच का थोड़ा सा अलग है। तो इसकी हमने वाइंडिंग निकाल दी थी, मैंने आपको दिखा दिया था। तो इस रोटर को हमको बाहर निकालना होगा, बट उसको निकालने से पहले हमको इस फ़ैन ब्लेड को निकालना होगा।
तो जो आपका कूलिंग टॉवर होता है वो कंडेंसर से कनेक्टेड रहता है। कंडेंसर और कूलिंग टॉवर के बीच में एक पंप रहता है और इन दोनों के बीच में क्या होता है, पानी का सर्कुलेशन होता है। ये मैंने आपको एक वीडियो में दिखाया था कि किस तरीके से इन तीनों के बीच में कनेक्शंस रहते हैं। काफ़ी लंबी पाइपलाइन रहती है जिससे कि पानी एक दूसरे से कनेक्ट रहता है। कहीं कहीं पर बहुत दूरी पे आपका कूलिंग टॉवर लगा रहता है, जैसे कि बिल्डिंग के रूफ टॉप पे यानी कि छत पे लगा रहता है, वहाँ से पाइपिंग जाती है आपके चिलर में। और चिलर खासकर आपके बेसमेंट में लगे रहते हैं और जो वाटर कूल्ड चिलर्स होते हैं खासकर बेसमेंट में देखने को आपको मिलेंगे। तो इनके बीच में एक पंप की ज़रूरत होती है जो पानी के सर्कुलेशन को क्या उसकी स्पीड को बनाए रखें और जो पानी है वो जल्दी जल्दी इन सारे पार्ट से होता हुआ अपनी जो साइकिल है उसको कंप्लीट कर पाए। तो कुछ इस तरीके का आपका रोटर था, रोटर बाहर निकल चुका है, दोनों बेयरिंग बाहर निकल चुकी हैं। अब इन बेयरिंग्स को हमको change करना है, उसके बाद इन रो, रोटर को जैसे हमने निकाला था वापस से इनको फिर से असेंबल कर देना है। तो मैंने बताया आपको जो कंडेंसर होता है वो कूलिंग टॉवर से कनेक्ट होता है और इन्हीं के बीच में पानी का सर्कुलेशन चल रहा होता है। और वो क्या होता है, जो कूलिंग टॉवर है वो पानी को क्या करता है, ठंडा करने का काम करता है। तो वहीं कंडेंसर में जो पानी है वो गर्म होकर वापस से कूलिंग टॉवर की तरफ आता है। तो ये आप सामने जो प्लेट देख पा रहे हैं, इसी प्लेट्स पे जो यहाँ पर छः पॉइंट्स हैं, इसी पे आपके फ़ैन ब्लेड कनेक्ट रहते हैं और उन फ़ैन ब्लेड्स को प्रॉपर तरीके से कनेक्ट किया जाता है, जैसे कि उनका जो बैलेंस है वो प्रॉपर हर जगह पे बराबर रहे और उनका जो बैलेंस अगर बिगड़ जाएगा तो जो मोटर है उस पर बहुत ज़्यादा लोड पड़ता है और उसका जलने का ख़तरा रहता है। तो ये चीज़ें ध्यान में रखनी होती है। तो यहाँ पर सब डिसमेंटल हो चुका है, अब इसको बाद में हम असेंबल करके दिखाएंगे। बट उससे पहले आप वाटर का जो सर्कुलेशन है कूलिंग टॉवर में, मैं आपको प्रैक्टिकल तौर पे दिखा देता हूँ कि किस तरीके से जो पंप से पानी आता है कूलिंग टॉवर में, किस जगह से गिरता है और किस तरीके से वो हर एक पार्ट से होता हुआ आपके सम्प में जाता है। सम्प जहाँ पर पानी इकट्ठा हो रहा होता है। सम्प के बाद वही ठंडा पानी आपके कंडेंसर की तरफ जाता है और कंडेंसर के अंदर जो रेफ्रिजरेंट होता है वो आपको पता है गर्म होता है और वो गर्म रेफ्रिजरेंट कांटेक्ट में आता है कंडेंसर के अंदर के पानी के साथ और वापस से वो पानी आपका इसी कूलिंग टॉवर में ठंडा होने के लिए आ जाता है। तो ये साइकिल चलती रहती है। तो आप ये सामने देख पा रहे हैं नीचे पाइपिंग में आपको पानी गिरता हुआ दिख रहा होगा। तो आप यहाँ पर देखिए, तो कुछ इस तरीके से जो पानी है वो pumps के थ्रू आता है कूलिंग टॉवर के ऊपर वाले पोर्शन में, ठीक है। यहाँ पर नीचे की तरफ पीवीसी एलिमिनेटर है, बट उससे पहले इस तरीके की पाइपिंग लगी रहती है जो कि हर एक पार्ट पर पानी को पहुंचाने का काम करती है। और ये नोजल्स हैं जो कि स्प्रे कर रही है पानी को, देख पा रहे होंगे आप। तो कुछ इस तरीके से इसको फैला देती है पानी को और प्रेशर से पीवीसी एलिमिनेटर के ऊपर गिराती है, जो कि क्या करता है साइकिल की स्पीड को बढ़ाता ही है, साथ साथ वो अच्छी तरीके से पानी को कांटेक्ट में या हवा के कांटेक्ट में आ भी पाता है पानी। जितना ज़्यादा फैलेगा पानी उतना अच्छा एयर के कांटेक्ट में आएगा। पहले तो यहाँ पर इसको फैलाया जा रहा है, स्प्रे करा जा रहा है, जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं पानी को डिवाइड करके हर जगह पे स्प्रे कर रहे हैं, जैसे कि पीवीसी एलिमिनेटर पे गिरे। उसके बाद एक बहुत बड़ा पोर्शन पीवीसी एलिमिनेटर का होता है, जो अब मैंने आपको पहले दिखाई थी नीली कलर की। उसके ऊपर क्या होता है, उसका डिज़ाइन ही कुछ इस तरीके से होता है कि पानी जब उसके ऊपर गिरता है तो पानी को बहुत ज़्यादा मात्रा में फैलाता है। पानी के फैलने से क्या होगा, पानी जब जितना ज़्यादा फैलेगा उसकी क्वांटिटी और जो एरिया है वो कम हो जाएगा, और जितना ज़्यादा कम एरिया रहेगा पानी का उससे क्या होगा, जो एयर है वो अच्छे से कांटेक्ट में आए, आ पाएगी पानी के और ज़्यादा से ज़्यादा हीट ट्रांसफ़र हो पाएगी और उतना ज़्यादा ठंडा पानी आपका वापस से ही कंडेंसर में जा पाएगा। अगर मैं कहूँ आपको कि स्प्रे का यूज़ ना करते हुए आप डायरेक्टली जैसे हम घर पे टैप का यूज़ करते हैं तो अगर वैसे ही पानी गिरा दिया जाए डायरेक्ट इसमें तो वो पानी डायरेक्ट एक ही जगह पे गिरेगा और वो सीधे पीवीसी एलिमिनेटर से होता हुआ नीचे पहुँच जाएगा, जिससे कि एयर और जो पानी है उसके बीच में कुछ कांटेक्ट होगा नहीं। और ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है कूलिंग टॉवर के में। आपको सामने देख पा रहे होंगे कहीं कहीं पर इकट्ठा पानी गिर रहा है, तो ये कारण होता है आपका जो पीवीसी एलिमिनेटर है उसके वजह से। तो काफ़ी लंबे समय से जब ये पीवीसी वर्क कर रहा होता है इसमें, तो कुछ टाइम के बाद जो पानी के इफ़ेक्ट की वजह से वो गल जाता है और गलने के बाद क्या होता है, कहीं कहीं पर वो पानी फैलता नहीं है और डायरेक्ट नीचे गिरता है बहुत बड़ी मात्रा में और वो हवा के कांटेक्ट में नहीं आता है, जिससे कि आपकी कूलिंग टॉवर की एफिशिएंसी कम हो जाती है। तो ये छोटी छोटी बातें हैं जिनको ध्यान में रखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, जिससे कि क्या होता है कूलिंग टॉवर को और ज़्यादा एफिशिएंट बनाया जा सकता है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, ये जो पोर्शन आप देख पा रहे हैं जहाँ से मैंने कैमरा डाला है अभी, तो ये जितना भी पोर्शन है यहाँ से आपका हवा इंटर करती है, ऊपर की तरफ जाती है, सामने की तरफ भी आप देख पा रहे होंगे, तो जितने भी पोर्शन है वहाँ पर से हवा एंटर करती है। तो सब में कुछ इस तरीके से पानी गिरता है, आपने देख लिया होगा। तो इस तरीके से जो ये पानी गिर रहा है यहाँ पर ये ठंडा हो चुका है और वो सम्प में इकट्ठा हो रहा है। तो ये ब्लैक कलर की जितनी भी पत्तियाँ देख पा रहे हैं, ये हवा का एंटर करने का जगह है। उसके बाद नीचे की तरफ आप देखेंगे सम से एक पाइप कनेक्टर रहता है जो कि ठंडे पानी को वापस से कंडेंसर में पहुंचाने का करेगा, जो कि आप सामने देख पा रहे हैं। तो कुछ इस तरीके से आपका पानी का सर्कुलेशन का सिस्टम लगा हुआ रहता है। आई होप आपको ये सब चीज़ें समझ में आ चुकी होगी, आपको प्रैक्टिकल तौर पे दिखा दिया है, क्योंकि प्रैक्टिकल तौर पे देखने से क्या होता है, आपको चीज़ें जल्दी समझ में आने लगती है। तो पानी का सर्कुलेशन आपने देख लिया है, आप आई होप आपको समझ में आ चुका होगा। तो वापस से हमने जितने भी पार्ट्स थे उनको असेंबल कर दिया है, उसकी मोटर, रोटर, बेयरिंग जितने भी लगा दी हैं और उनकी फ़ैन ब्लेड वापस से कनेक्ट कर दिए हैं और ये प्रॉपर तरीके से वर्क करता है। तो जितना भी असेंबल वाला पार्ट था मैंने वापस से रिकॉर्ड नहीं किया था, क्योंकि जिस तरीके से आपको पता है डिसमेंटल किया था उसी तरीके से उसके रिवर्स पोर्शन में हमने वापस से उसको कनेक्ट कर दिया। आपको दिखाने की ज़रूरत नहीं है। आई होप आपको समझ में आ चुका होगा। अगर फिर भी आपको समझना है तो आप स्टार्टिंग से फिर से एक बार वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा, जिससे कि आपको समझ में आ पाए। तो कुछ इस तरीके का इसका ऊपर का पोर्शन रहता है। ऊपर की तरफ आप ये जाली देख पा रहे होंगे, ये जितना भी पार्ट ऊपर का ब्लैक कलर का ये जाल सा आप देख पा रहे हैं, ये इसलिए लगाया जाता है जिससे कि इसके ऊपर पत्तियाँ या जितना भी कुछ गंदगी है वो इसके कूलिंग टॉवर के अंदर ना जा पाए। और ये जो पाइपलाइन कनेक्शन आप देख पा रहे हैं बाहर की तरफ से अंदर आ रही है, उधर भी देख पा रहे होंगे दूसरे कूलिंग टॉवर में, तो यहाँ से आपका पानी इंटर करता है। तो मैंने क्या बताया था आपको, ऊपर की तरफ से पानी गिरता है, नीचे की तरफ जाते जाते वो ठंडा हो जाता है और वापस जब वो नीचे पहुँच गया होता है वो ठंडा हो चुका होता है और इसी से वापस जाता है आपके कंडेंसर की तरफ। तो इस तरीके से पानी का सर्कुलेशन और जो डिसमेंटल था, जो मेन पार्ट था ऊपर फैन ब्लेड या जो भी मोटर थी वो आपने देख लिया है, आपको समझ में आ चुका होगा आई होप। अगर आपको नहीं आता है तो वीडियो को एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। तो मिलते हैं इसी तरीके की इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।